नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI Foundation Classes में। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, आईटीआई से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण अपडेट्स मैं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी तक पहुंचाता रहता हूं। तो आज के इस वीडियो में गाइस एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी मैं लेकर आया हूं आप सभी ITI Students के लिए। आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सभी महत्वपूर्ण वीडियोज़ आप लोगों को रेगुलर मिलते रहें। तो गाइज़ यहाँ स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे हो,
दसवीं पास आईटीआई करने वालों का अब स्नातक में सीधा दाखिला। मतलब गाइस, अगर टेंथ पास करने के बाद में कोई स्टूडेंट आईटीआई करता है तो उसका सीधा अब जो है डायरेक्ट कॉलेज में एडमिशन हो सकेगा। गाइस स्पेशली ये जो अपडेट है ये है बिहार राज्य से। हो सकता है गाइस कि ये जो न्यूज़ है ये संपूर्ण भारत में जो है लागू की जाए। फ़िलहाल जो है इसे बिहार में लागू किया गया है और हो सकता है जल्द ही इसे पूरे भारत में लागू किया जाए। गाइज आगे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है दसवीं पास आईटीआई करने वाले सभी विद्यार्थी अब सीधे स्नातक में दाखिला ले सकेंगे। राजभवन ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। राजभवन मतलब जो राज्यपाल जी हैं उन्होंने जो है यहाँ पे ये आदेश जारी किया है कि टेंथ के बाद यदि कोई विद्यार्थी आईटीआई पास करता है तो उसका डायरेक्टली कॉलेज में एडमिशन हो सकेगा। आगे देखिए गाइस, राज्यपाल के प्रधान सचिव आर एल चोंगथू ने राज्य के सभी कुलपतियों को पत्र भेजकर इस निर्णय की जानकारी दी। तो यहाँ पे राज्य के जितने भी कॉलेजेस के कुलपति हैं उनको पत्र भेजकर जो है इस निर्णय के बारे में जानकारी दी गई है तथा इसे लागू करने को कहा है। और इस जो ये जो फैसला लिया गया है, ये जो डिसीजन लिया गया है, इसे लागू करने को कहा गया है। इसके साथ ही आईटीआई उत्तीर्ण विद्यार्थियों को लेकर उहापोह की स्थिति खत्म हो गई है, ख़त्म हो गई है। मतलब जो कन्फ्यूज़न था वो ख़त्म हो चुका है। साथ ही कॉलेजों में उनके नामांकन का रास्ता भी साफ हो गया है। तो गाइस फाइनली जो है अब यदि कोई स्टूडेंट्स टेंथ पास करने के बाद आईटीआई पास करता है तो उसको डायरेक्टली कॉलेज में एडमिशन मिल सकेगा। आगे देखिए गाइस, यहाँ लिखा हुआ है कि दरअसल बिहार में बारहवीं के साथ ही दसवीं पास विद्यार्थी भी आईटीआई की पढ़ाई करते हैं। बारहवीं पास विद्यार्थी तो स्नातक में आसानी से नामांकन ले सकते हैं, लेकिन दसवीं पास जो है उनको आईटीआई में प्रवेश, आईटीआई करने के बाद जो है स्नातक में नामांकन नहीं ले पा रहे थे। तो इसी को लेकर जो है ये बिहार राज्य में डिसीज़न लिया गया है। तो गाइस I hope कि आ, आज का जो वीडियो है आप सभी ITI Students के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे रहा होगा। इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस जो है रेगुलर प्राप्त करने के लिए आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।